So finally the election season in India is over, but बहुत सारी चीजें ऐसी हैं जो आपको जानना इंपॉर्टेंट है आपके एग्जामिनेशन पर्सपेक्टिव से, एंड बहुत सारी चीजें ऐसी भी हैं जो कि आपके एग्जामिनेशन में डायरेक्टली एज अ क्वेश्चन आ सकती हैं, या फिर अगर आप CLAT एग्जामिनेशन की बात करो तो उस एग्जामिनेशन में जो आपके पैराग्राफ्स हैं उसमें आपको इनमें से कुछ ना कुछ इन्फ्लुएंस करता हुआ जरूर देखने को मिल सकता है। तो इसीलिए आज हमारा यह काम होगा कि Election in India से रिलेटेड जितनी भी चीजें आपके एग्जामिनेशन के लिए इंपॉर्टेंट है वो सारी की सारी हम यहां पर जो है खत्म करें, ताकि आपके एग्जामिनेशन में आप किसी भी तरह से पीछे ना रह जाएं गाइस एंड गर्ल्स। लेकिन आगे बढ़ने से पहले यहां पर दिए गए लाइक बटन को जल्द से जल्द क्लिक कर दीजिए, और अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, कमाल करते हो यार, जल्द से जल्द सब्सक्राइब बटन पे क्लिक करो ताकि हम और ज्यादा से ज्यादा बच्चों तक पहुंच सके, और साथ ही साथ आप यहां पर लिए जाने वाले किसी भी क्लास को मिस ना करें। जी हां गाइस एंड गर्ल्स, जैसा कि आप देख सकते हैं यहां पर एक बहुत ही सुंदर फोटोग्राफ हमें यह दिखा रही है कि किस प्रकार से हम यानी कि इंडिया एक democracy की तरह काम करते हैं। And when we say a democracy, democracy is a form of a government by the people, of the people and for the people. ऐसा इसलिए मैं आपको याद दिला रहा हूं क्योंकि हम एक डेमोक्रेटिक कंट्री हैं, एंड एक डेमोक्रेटिक कंट्री में दो चीजें बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होती है। पहली चीज फ्री एंड फेयर इलेक्शंस, जहां पर जो इलेक्शन हो रहे हैं वो किसी भी तरह से बायस नहीं होने चाहिए, किसी भी तरह से यहां पर बूथ रिगिंग वगैरह जो है वो नहीं होनी चाहिए। And secondly, every person, every person should be eligible to get elected as well as elect, अगर वो बेसिक क्वालिफिकेशन जो यहां पर बताई गई है उसको क्वालिफाई करते हैं तो, इररिस्पेक्टिव ऑफ कि वो किस कास्ट को बिलीव, अ, बिलोंग करते हैं, किस क्रीड को बिलोंग करते हैं, किस रिलीजन को बिलोंग करते हैं, किस जेंडर को बिलोंग करते हैं, उनके पास वोट डालने का अधिकार और साथ ही साथ सरकार में चुने जाने का अधिकार डेफिनेटली होना चाहिए। चलिए जल्दी से आगे बढ़ेंगे और देखेंगे हमारे लोकसभा 2024 के जनरल इलेक्शंस के बारे में थोड़ी बहुत यहां पर इंफॉर्मेशन। जैसा कि आपको पता है लोकसभा 2024 का जो इलेक्शन का रिजल्ट आया है उसने यहां पर कोएलिशन सरकार बनाने पे मजबूर कर दिया है। When we say coalition सरकार, इसका मतलब होता है गठबंधन की सरकार, या जहां पर किसी एक पॉलिटिकल पार्टी को पूर्णतः बहुमत नहीं मिला होता है, बट रादर यहां पर अलग-अलग पॉलिटिकल पार्टीज एक साथ आकर सरकार बनाने का दावा पेश करती हैं राष्ट्रपति के सामने। हाउएवर, आगे बढ़ के हम इसके बारे में थोड़े से फैक्ट्स जान लेते हैं।
जैसा कि आपको पता ही होगा कि हमारा जो ये लोकसभा का चुनाव था ये सेवन फेजेस में हुआ है। 19 अप्रैल से लेकर यानी नाइनटीन्थ ऑफ अप्रैल को शुरू हुआ था ये चुनाव और ये फर्स्ट ऑफ जून 2024 तक चला था, यानी ऑलमोस्ट आप देख सकते हो डेढ़ से दो महीने का समय यहां पर वोटिंग जो है हमारे यहां चली। इस दौरान सात फेजेस हुए थे जिसके अंतर्गत 543 मेंबर्स जो है वो लोकसभा में जाएंगे। साथ ही साथ आपको पता होना चाहिए that this is basically the eighteenth Lok Sabha, ये हमारी 18वीं लोकसभा होगी since the moment the general elections in India started. अब आते हैं आगे, यहां पर एक बहुत ही अमेजिंग फैक्ट है। यहां पर एक व्यक्ति हैं जिनका नाम है शंकर लालवानी जी। ये बीजेपी से कॉन्टेस्ट कर रहे थे इंदौर से, और इंदौर की कहानी के बारे में आप सभी ने सुना होगा कि जो कैंडिडेट थे इंदौर के कांग्रेस के, उन्होंने कुछ समय पहले ही कांग्रेस को त्याग दिया और जाकर बीजेपी में सम्मिलित हो गए, जिसकी वजह से अगर देखा जाए तो इंदौर में एक तरफा चुनाव हुआ क्योंकि इंडियन नेशनल कांग्रेस के वहां पर कोई भी कैंडिडेट नहीं थे। हाउएवर, इस वजह से इन्होंने अभी तक ग्यारह लाख पचहत्तर हजार एंड नाइंटी टू सीट्स और रादर वोट से इस सीट को जो है वो जीता है। बट सर सवाल ये है कि अगर कोई ऑपोजिशन में नहीं था तो फिर आखिर इन्होंने किसको हराया है? तो यहां पर जो हार हुई है वो हुई है नोटा की। जी, नोटा को आप सभी जानते होंगे, NOTA is basically none of the above, यानी कि जब भी कभी एक पर्टिकुलर कॉन्स्टिट्यूएंसी में लोग नहीं चाहते हैं कि जो कैंडिडेट्स यहां अलग-अलग पॉलिटिकल पार्टीज के द्वारा प्रस्तुत किए गए हैं हम इनको वोट डालें, तो वहां पर वो नोटा जो है यानी नन ऑफ द अबव जो है उसको क्लिक करते हैं। क्या नोटा क्लिक करने से, क्या नोटा क्लिक करने से या नोटा पे ज्यादा बहुमत आ जाने से जो बाकी कैंडिडेट्स हैं उनके कैंडिडेचर पे कुछ असर पड़ेगा? Answer is no. नोटा अगर जीत भी जाता है तब भी जो है जो कैंडिडेट जिसने सबसे ज्यादा वोट स्कोर किए हैं वही कैंडिडेट यहां पर विजेता घोषित होगा। हाउएवर इंटरेस्टिंग बात यह रही है कि नोटा जो है इसने तकरीबन दो लाख से ज्यादा वोट जो है वो पाए हैं और ये अभी तक की हिस्ट्री में एक बहुत बड़ी बात रही है। चलिए, इसके अलावा जो सबसे ज्यादा एंटिसिपेटेड सीट रही थी वो थी आपकी वाराणसी की सीट, जहां से हमारे प्रधानमंत्री लड़ रहे थे चुनाव। प्रधानमंत्री जी चुनाव लड़ रहे थे और उन्होंने पिछली बार 2019 में तकरीबन 6 लाख के अराउंड वोट से जीत हासिल करी थी। हाउएवर इस बार ये जीत जो है ये थोड़ी सी कम हो गई है और जो फासला रहा है जीत का वो केवल डेढ़ लाख वोट्स का ही रहा है। तो इस तरीके से आपको थोड़ी सी इंफॉर्मेशन यहां पर बताई जा रही है अबाउट द 2024 का जनरल इलेक्शन।
चलिए अब बढ़ते हैं आगे। आप सभी यहाँ पर देख सकते हैं हमारे इस साल के इलेक्शन के नतीजे। जो पॉलिटिकल पार्टी सबसे ज्यादा सीट्स पाई है वो है आपकी बीजेपी। बीजेपी को यहाँ पर 240 सीट्स जो हैं वो प्राप्त हुए हैं। उसके बाद इंडियन नेशनल कांग्रेस ने यहाँ पर बहुत बढ़त दिखाई है अपने पिछली बार के परफॉर्मेंस से, एंड इनको जो है यहाँ पर 99 सीट्स मिली हैं। यानी अगर पिछली बार के चुनाव से देखा जाए तो 47 सीटें इनको यहाँ पर ज्यादा मिली हैं, वेयर बीजेपी ने 63 सीट्स जो हैं वो हारी हैं in comparison to the last year. इसके अलावा जो थर्ड सबसे बड़ी पार्टी यहाँ पर नजर आई है वो अखिलेश यादव जी की सपा यानी कि समाजवादी पार्टी रही है, जिसने यहाँ पर 37 सीट्स जीती हैं और पिछले चुनाव से 32 सीट्स ज्यादा यहाँ पर इन्होंने गेन किया है। इसके अलावा ऑल इंडिया तृणमूल कांग्रेस जो है इन्होंने 29 सीट्स ली है, 22 सीट्स जाती है डीएमके को, जनता दल को जाती है 12 सीट्स, राष्ट्रीय जनता दल को 4 सीट्स, यहाँ पर आप देख सकते हैं आम आदमी पार्टी को 3 सीट्स और 93 सीट्स अदर्स को यहाँ पर जाते हुए हमको दिख रही है। तो इन टोटलिटी आपको पता होना चाहिए कि कोएलिशन गवर्नमेंट इस बारी बन रही है। ये कोएलिशन गवर्नमेंट जो है वो आपके एनडीए की बन रही है। ठीक है, चलिए अब हम बढ़ेंगे आगे और आइडेंटिफाई करेंगे कि हमारा कॉन्स्टिट्यूशन जो है वो हमारे देश की राज व्यवस्था के बारे में और rather the type of polity के बारे में क्या बताता है। तो आपको ये बहुत ही अच्छे से पता होगा कि इंडिया जो है it is not to be considered the federation of states but rather India is to be considered the union of states. And साथ ही साथ हमारे कॉन्स्टिट्यूशन ने प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट को नहीं अपनाया है, बट रादर हमारे यहाँ अपनाया गया है पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट को, पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट। एंड ये जो पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है इसको आप जानते हो with the name of cabinet government, या फिर इसको रिस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट भी कंसिडर किया जाता है, या फिर इसको वेस्टमिंस्टर मॉडल ऑफ गवर्नमेंट के नाम से भी जाना जाता है। ये वो चीज है जो कि ब्रिटेन में, जापान में, कनाडा में, इंडिया में सबसे ज्यादा प्रचलित देखने को मिला है। That is the parliamentary form of government. जैसा कि पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट की बात करते हैं, पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट में बेसिकली दो प्रकार के हाउसेस हमारे यहाँ हैं। तभी हम कहते हैं कि हम एक बायकैमरल, बायकैमरल लेजिस्लेचर हैं। जब भी कभी बायकैमरल लेजिस्लेचर बोला जाए उसका मतलब दो दो यहाँ पर लेजिस्लेचर की बात की जा रही है। बाइकैमरल लेजिस्लेचर में हमारे यहाँ कौन-कौन से दो हाउसेज हैं? सर एक हाउस है हमारा Rajya Sabha and the other house that we have is the Lok Sabha. ठीक है, आई रिपीट अगेन, हमारा एक पार्लियामेंट है, पार्लियामेंट के अंदर दो हाउसेज हैं, एक है लोकसभा, एक है राज्यसभा। सवाल ये उठता है कि क्या लोकसभा और राज्यसभा के अलावा भी पार्लियामेंट में किसी की हिस्सेदारी होती है? So answer would be yes. किसकी होती है ये मैं आपको जल्दी से बता देता हूँ जी। So when we talk about the parliament, parliament consist of three institutions. The first one is the Lok Sabha, the other one is the Rajya Sabha, and the third one is the President of India. Ji, when we talk about the President of India, President of India is considered to be an integral part of the parliament. But the question is, is the president part of the Lok Sabha or is he the part of the Rajya Sabha? So let me tell you that president is neither the part of the Lok Sabha nor is he or she the part of Rajya Sabha. But despite of that, he or she is definitely an integral part of the parliament. When we talk about Lok Sabha, जब हम लोकसभा की बात करते हैं तो आपको पता होना चाहिए कि इसको लोअर हाउस के नाम से भी जाना जाता है। एट द सेम टाइम इस लोकसभा को आप हाउस ऑफ पीपल के नाम से भी जानते हो। Whereas when we talk about Rajya Sabha, इसको हम अपर हाउस के नाम से भी जानते हैं, या फिर इसको जो है काउंसिल ऑफ स्टेट्स भी कहा जाता है। लोकसभा में बेसिकली रिप्रेजेंटेटिव्स बैठते हैं हमारे। ये रिप्रेजेंटेटिव्स किसको रिप्रेजेंट करते हैं? Representatives of the people of the country. ये लोगों को रिप्रेजेंट कर रहे होते हैं। वेर एज राज्यसभा में रिप्रेजेंटेटिव्स ऑफ द स्टेट्स होते हैं, ये अलग-अलग स्टेट्स को रिप्रेजेंट कर रहे होते हैं। ठीक है, आई होप इतनी कार्यवाही आपको समझ में आई होगी। चलिए अब बढ़ेंगे आगे अगली इंफॉर्मेशन की तरफ। Sir again we are coming to Lok Sabha and Rajya Sabha.
When we talk about the Lok Sabha, Lok Sabha में टोटल कितने मेंबर्स हो सकते हैं? So in Lok Sabha there can be a total of 552 members. But यहां पर मैं इन टू मेंबर्स को हाईलाइट करूंगा और आपको कुछ एक इंफॉर्मेशन दूंगा, पहले समझ लीजिए। ये जो 552 मेंबर्स हैं, इनमें से 550 मेंबर्स जो हैं ये डायरेक्टली इलेक्ट किए जाते हैं by the people of the country, इसलिए इनको हम डायरेक्टली इलेक्टेड कहते हैं। ये जो दो मेंबर्स हुआ करते थे इनको जो है नॉमिनेट किया जाता था बाय द प्रेसिडेंट, एंड इनका नॉमिनेशन किनके, किन से होता था? तो एंग्लो इंडियन कम्युनिटी के लोगों में से होता था, एंग्लो इंडियन कम्युनिटी के मेंबर्स में से होता था। हाउएवर, हाउएवर ये जो प्रावधान है ये इस लोकसभा से हमारे यहां खत्म हो चुका है। बाय दैट वी मीन अब ये जो दो मेंबर्स एंग्लो इंडियन सोसाइटी के नॉमिनेट किए जाते थे, अब ये नॉमिनेट नहीं होते हैं। Rather, rather 104th कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट के बाद इस प्रावधान को हटा दिया गया है। यानी लोकसभा में अब सारे के सारे members will be directly elected by the people of the country. Clear है? चलिए now we talk about the Rajya Sabha. जब हम बात करते हैं राज्यसभा की, तो राज्यसभा में इन टोटल 250 मेंबर्स होते हैं। इन 250 मेंबर्स में से, इन 250 मेंबर्स में से 238 मेंबर्स इलेक्टेड होते हैं। बट इनका इलेक्शन कैसे होता है? Indirectly, indirectly elected. Whereas when we talk about the remaining people, तो ये टोटल 12 होते हैं। इनका होता है नॉमिनेशन। नॉमिनेशन कौन करता है? By president of the country. And ये जो नॉमिनेशन होता है ये चार अलग-अलग फील्ड से होता है, जिसको हम एल ए एस एस के नाम से जानते हैं, literature, arts, science and social service.
Literature, arts, science and social service. ये है एक ब्रेकडाउन जो आपको पता होना चाहिए about the members of Lok Sabha and the members of Rajya Sabha. चलिए अब बढ़ेंगे आगे। यहां पर आप सभी को मैं बताना चाहूंगा कि इंडिया और American presidential form of government में किस प्रकार से डिफरेंस होता है, ताकि आप डिफरेंस को समझते हुए दोनों के ही डिस्टिंक्शन को तो समझोगे ही, बट इंडिया के पर्सपेक्टिव को थोड़ा ज्यादा बेहतर तरीके से समझोगे। अगर हम बात करते हैं इंडिया में, तो दो प्रकार के लोग होते हैं। एक जिनको हम कहते हैं हेड ऑफ द स्टेट, यानी हमारे पूरे देश के हेड होते हैं वो, और दूसरे होते हैं जिनको बोलते हैं हेड ऑफ द गवर्नमेंट, जो हमारे देश में चलने वाली सरकार के हेड होते हैं। When we talk about head of the state, तो हमारे यहां वो जो है काम निभाया जाता है by the president of the country. President of the country जो है इनको हम हेड ऑफ द स्टेट या नॉमिनल हेड के नाम से भी जानते हैं। नॉमिनल हेड इसलिए क्योंकि इनकी पोजीशन ऐसी है जो कि एक सेरेमोनियल पोजीशन है, एंड जो पूरा का पूरा देश चलाने का काम होता है वो प्रधानमंत्री के द्वारा किया जाता है। तो इसीलिए प्रधानमंत्री को हम जानते हैं with the name of real head, real head या फिर हेड ऑफ द गवर्नमेंट। इनकी अगर बात की जाए प्रेसिडेंट की, तो इनको हम डी जूरे हेड के नाम से जानते हैं। एंड प्राइम मिनिस्टर की बात की जाए तो इनको डी फैक्टो हेड भी कहा जाता है। क्लियर है? अब जब बात की जाती है अमेरिका में, तो सर अमेरिका में since they follow presidential form of government and not the parliamentary form of government, तो वहां पर head of the state and head of the government ये दोनों ही कौन होते हैं? प्रेसिडेंट ऑफ द कंट्री। ठीक है, चलिए now when we talk about the parliamentary form of government in India, आप सभी को यह पता होना चाहिए कि हमारे यहां मेजॉरिटी पार्टी रूल होता है। When we say majority party rule, इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है कि जो भी पॉलिटिकल पार्टी मेजॉरिटी में होती है वो पॉलिटिकल पार्टी अपने अपने लीडर को एज द प्राइम मिनिस्टर के लिए जो है यहां घोषित करती है। फॉर एग्जाम्पल, अगर अभी के समय में आप देखें तो किसी भी पॉलिटिकल पार्टी ने अपना जो है यहां पर बहुमत टच नहीं किया है। बहुमत का नंबर जो है या मेजॉरिटी का नंबर जो है दैट इज 272।
ये 272 सीट्स का जो मार्क है ये किसी भी पॉलिटिकल पार्टी ने यहां पर टच नहीं किया है। इसीलिए फिर कोएलिशन यानी कि गठबंधन की सरकार बनाई जाती है, जहां बाकी पॉलिटिकल पार्टीज आकर इनका समर्थन करती हैं और कहती हैं कि हम सब मिलके सरकार बनाने का दावा पेश करते हैं। तो आपको यहां पता होना चाहिए कि पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट में हमेशा मेजॉरिटी पार्टी रूल होना चाहिए। ठीक है, जो लीडर ऑफ द पार्टी होंगे उनको अपॉइंट किया जाएगा as the prime minister by the president, and जो बाकी मिनिस्टर्स होंगे वो प्राइम मिनिस्टर के कहने पर प्रेसिडेंट के द्वारा अपॉइंट किए जाएंगे। क्लियर है जी? नेक्स्ट, अगर कोई भी पॉलिटिकल पार्टी ने मेजॉरिटी सिक्योर नहीं की तो फिर प्रेसिडेंट कोएलिशन को कोएलिशन ऑफ पार्टीज को सरकार बनाने के लिए बुलवाती है, जैसा कि अभी यहां पर होगा। वेर एज अमेरिका की बात की जाए तो सर एंड मैम यहां पर प्रेसिडेंट जो है इनको इलेक्ट किया जाता है बाय एन इलेक्टोरल कॉलेज, जो कि फिक्स्ड फोर ईयर टर्म के लिए होते हैं। प्रेसिडेंट को रिमूव नहीं किया जा सकता by the Congress until and unless impeachment की प्रक्रिया जो है वो इनके खिलाफ शुरू की जाए because of any kind of unconstitutional activity. अब आते हैं आगे। सर एंड मैम आपको पता होना चाहिए there is a there is a there is a provision for collective responsibility. By saying that collective responsibility, we, we, we want to say that कि जितने भी हमारे काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स हैं, चूंकि आप democracy में हो, चूंकि आप रिप्रेजेंटेटिव ऑफ पीपल के बीच में बैठे हुए हो, आपकी जवाबदारी बनती है कि आप जवाबदेही होने चाहिए। किसके प्रति? Towards the people of the country. But people of the country, हम सभी इतने सारे लोग जो हैं, 120 करोड़ लोग, सर हमको एक, एक साथ कैसे जवाबदेही हो सकते हैं? तो फिर किसको जवाबदेही हो सर? हमारे रिप्रेजेंटेटिव्स को। और हमारे रिप्रेजेंटेटिव्स कहां बैठते हैं सर? लोकसभा में, that is the house of the people में। इसीलिए, इसीलिए the council of ministers are collectively responsible to the Lok Sabha, to the Lok Sabha. And अगर लोकसभा चाहे तो इन काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स को हटाया जा सकता है। आई रिपीट, अगर यहां पर चाहे हमारे जो, अ, लोकसभा तो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स को हटाया जा सकता है। प्रेसिडेंट और इनके सेक्रेटरीज जो होते हैं यहां पर वो किसी भी तरह से रिस्पॉन्सिबल नहीं होते हैं to the Congress for any kinds of acts जो कि इनके द्वारा किए जा रहे हो। चलिए अब आते हैं आगे। यहां पर we are talking about political homogeneity. कहने का तात्पर्य कि जो member of council of ministers होते हैं ये ज्यादातर सेम पॉलिटिकल पार्टी से होते हैं। अगर कोएलिशन की सरकार होती है तो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स जो हैं वो दूसरी पार्टी के भी हो सकते हैं। However all of them are bounded by consensus. हर किसी की जो अल्टीमेट एम होता है देश चलाने का वो एक सा ही होना चाहिए। Whereas when we talk about the American, यहां पर जो कैबिनेट है ये नॉन इलेक्टेड एडवाइजरी बॉडी होती है, इनका इलेक्शन नहीं होता है, प्रेसिडेंट खुद चूज करते हैं और वो जो है प्रेसिडेंट को एडवाइस कर रहे होते हैं। चलिए, now we are talking about the double membership. Yes, parliamentary form of government में डबल मेंबरशिप होती है क्योंकि जितने भी मिनिस्टर्स हैं वो लेजिस्लेचर का भी हिस्सा होते हैं, यानी लोकसभा का या राज्यसभा के भी हिस्सा हैं, और साथ ही साथ ये सारे के सारे एग्जीक्यूटिव भी होते हैं, राइट right? जो मिनिस्टर्स होते हैं वो आपके लेजिस्लेचर का भी हिस्सा होते हैं, वो आपके एग्जीक्यूटिव का भी हिस्सा होते हैं, इसलिए इसको कहा जाता है कि डबल मेंबरशिप यहां पर होती है। बट सर, क्या ऐसी स्थिति में is there any person who can be made the minister without being a part of the legislature? क्या किसी व्यक्ति को बिना लेजिस्लेचर का हिस्सा बने मिनिस्टर बनाया जा सकता है? Answer to the question is yes. Anybody can be made a minister without being the part of the legislature, be it the Lok Sabha or the Rajya Sabha, but this can only be done for a maximum of 6 months, before which they have to become, they have to become the member of either the Lok Sabha or the Rajya Sabha. ठीक है, but when we talk about the president in American या presidential form of government, so the president and his secretaries are not the members of the Congress. ये कांग्रेस के मेंबर्स नहीं होते हैं क्योंकि वहां पर कंप्लीट सेपरेशन ऑफ पावर होता है और हमारे यहां रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है, और rather we should say that every organ is responsible to the other organ, and इसीलिए कहा जाता है कि चेक्स एंड बैलेंसेस जो है वो यहां पर इंश्योर किया जाता है। Next sir, there is a dissolution process जो कि लोअर हाउस में होता है। हर पांच साल के बाद, हर पांच साल के टर्म के खत्म होने के बाद जो लोकसभा है वो डिसॉल्व हो जाती है। हाउएवर लोकसभा को उससे पहले भी डिसॉल्व किया जा सकता है। At the same time Lok Sabha का टाइम पीरियड बढ़ाया भी जा सकता है from five year to unlimited time. ये कब किया जा सकता है? During the process of during the process of emergency. अगर हमारे देश में इमरजेंसी लागू होती है सो डेफिनेटली इसके टाइम पीरियड को आगे बढ़ाया जा सकता है। ठीक है, यहां पर president can not dissolve the house of the representatives, but यहां अगर प्रेसिडेंट चाहे तो वो डिसॉल्व कर सकते हैं इवन बिफोर, अगर मेजॉरिटी लूज होती है या फिर प्राइम मिनिस्टर ऐसा रिकमेंडेशन देते हैं तो।
चलिए अब कॉम्पोजिशन की बात कर रहे हैं, ये मैंने आपको अभी बताया 550 मेंबर्स होते हैं, 530 प्लस 20, 530 स्टेट से आते हैं, 20 जो है वो हमारे यूटी से आते हैं। पहले इसमें दो सीट्स एंग्लो इंडियंस के लिए भी हुआ करती थी, बट अब ये जो है हटा दी गई है by the 104th constitutional amendment act. Rajya Sabha की बात की जाए तो यहां पर 250 मेंबर्स होते हैं, जिनमें से 238 इलेक्टेड होते हैं बाय द स्टेट्स, बट ये इलेक्शन इनडायरेक्ट होता है। 12 जो है ये नॉमिनेट होते हैं बाय द प्रेसिडेंट। इनका नॉमिनेशन चार अलग फील्ड से होता है, L A S S that is literature, art, science and social service. Constitution का जो चौथा शेड्यूल है, आप सभी को याद होगा मैंने पढ़ाया था, हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के जो 12 शेड्यूल्स हैं उसमें से जो चौथा शेड्यूल है वो राज्यसभा में किस स्टेट से कितनी सीट्स होंगी उसके बारे में यहां पर वर्णन देता है। इसके अलावा ड्यूरेशन एंड डिसोल्यूशन मैंने आपको ये सारी चीजें समझा दी हैं कि लोकसभा पांच साल के लिए कंटिन्यू करता है, लेकिन अगर नेशनल इमरजेंसी लगी है तो पार्लियामेंट को बढ़ाया जा सकता है for any any length of time, but one year at a time. ये जब मैं आपको इमरजेंसी पढ़ाऊंगा तो उसको और डिटेल में समझा दूंगा। हाउएवर जो प्रेसिडेंट है वो कभी भी प्राइम मिनिस्टर के कहने पे डिसॉल्व कर सकते हैं even before the even before the expiry of the term. Now when we talk about now when we talk about the Rajya Sabha, तो आपको पता होना चाहिए राज्यसभा के लिए ऐसा कोई प्रोविजन नहीं है, because Rajya Sabha is a continuing house. And when we say Rajya Sabha is a continuing house, इसका मतलब राज्यसभा जो है it never dissolves. But sir इसके मेंबर्स तो जो हैं, इसके मेंबर्स जो हैं वो तो रिटायर होते हैं। जी हाँ, इसके मेंबर्स जो हैं वो रिटायर होते हैं। One third members retire every second year. इस वजह से एक मेंबर को कितना टेन्योर मिल जाता है सर एंड मैम? सिक्स इयर्स का टेन्योर यहां पर एक मेंबर को देखने को मिलता है। चलिए इसके अलावा let's talk about the qualification. अगर आप लोकसभा के मेंबर बनना चाहते हैं, आप सिटीजन ऑफ इंडिया होने चाहिए, राज्यसभा के लिए भी सिटीजन ऑफ इंडिया, लेकिन लोकसभा के लिए आपकी एज 25 इयर्स होनी चाहिए एंड राज्यसभा के लिए आपकी एज 30 इयर्स की जो है वो होनी चाहिए। क्लियर? चलिए अगला, now we talk about the disqualification. कब कब आप जो है डिस्क्वालीफाई किए जा सकते हैं, आपको चुनाव लड़ने नहीं दिया जाएगा, आप मेंबर ऑफ द पार्लियामेंट नहीं बन सकते। तो सर सबसे पहली चीज, आपको डिस्क्वालीफाई किया जा सकता है अगर you are holding any office of profit, चाहे वो सेंट्रल गवर्नमेंट के अंडर हो, चाहे वो स्टेट गवर्नमेंट के अंदर हो, या फिर आप अनसाउंड माइंड के हो, या फिर आप अनडिस्चार्ज्ड इंसॉल्वेंट हो, या आप इंडिया के सिटीजन ना हो, आपने वॉलंटरीली किसी और कंट्री की नागरिकता को जो है वो अपना लिया हो, अगर ये चीजें होती हैं तो आपको डिस्क्वालीफाई कर दिया जाएगा, या फिर अगर हिंदुस्तान के किसी कानून के द्वारा भी आपको डिस्क्वालीफाई किया जाता है तो ये वो प्रावधान है जो कि हमारे संविधान में दिए हैं। हाउएवर इसके अलावा there is a very important act which is known as the representation of people act of the year 1951। वो भी बहुत सारे यहां पर डिस्क्वालिफिकेशन के आपको तरीके बताता है, हम उसको भी पढ़ेंगे। लेकिन इससे पहले आपको बता दें कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर they are also talking about disqualification on the basis of defection. And when we talk about defection, आप सभी को पता है टेंथ शेड्यूल जो है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का, जो 1985 में ऐड किया गया था by the 52nd constitutional amendment act, इसने हमारे यहां एंटी डिफेक्शन से रिलेटेड प्रोविजंस को ऐड किया। अब एंटी डिफेक्शंस के प्रोविजंस जो है वो चार तरीके बताते हैं जिनसे कि आपको डिफेक्टेड कंसिडर किया जाएगा। ठीक है, चलिए अभी बढ़ते हैं आगे। यहां पर आपको representation of the people act के तहत बताया गया है कि कब कब आपको डिफेक्टेड कंसिडर किया जा सकता है। सपोज करिए आपको गिल्टी फाउंड किया जाता है, यहां पर found guilty is very important. किसी पे केवल आरोप लगा देना, उसको अक्यूज करना will not be sufficient for disqualification, but rather वो आरोप सिद्ध भी होने चाहिए, तभी हम कंसिडर करेंगे कि हाँ यहां पर इस व्यक्ति के द्वारा जो है वो क्राइम किया गया है, इसलिए इनको डिस्क्वालीफाई कर रहे हैं। तो अगर कोई ऑफेंसेस हैं जो कि इलेक्शन से रिलेटेड हैं या करप्ट प्रैक्टिसेस हैं तो उनको जो है यहां पर हटा दिया जाएगा या रादर डिस्क्वालीफाई कर दिया जाएगा। सिमिलरली अगर कोई व्यक्ति है जिनको इम्प्रिजनमेंट किया जा रहा है फॉर टू इयर्स और मोर, तो भी उनको यहां पर हटा दिया जाएगा। इसके अलावा अगर जो कैंडिडेट्स हैं वो अपने इलेक्शन एक्सपेंसेस नहीं बता पाते हैं इलेक्शन कमीशन को समय रहते हुए, या कोई व्यक्ति जिसका गवर्नमेंट के कॉन्ट्रैक्ट्स में या वर्क या सर्विसेज में इंटरेस्ट होता है, या अगर कोई व्यक्ति है जो गवर्नमेंट जॉब कर रहे थे लेकिन उनको डिसमिस कर दिया जाता है बिकॉज उन्होंने किसी प्रकार का करप्शन कर रखा है, तो भी डेफिनेटली उनको जो है यहां पर डिस्क्वालीफाई किया जाएगा from becoming a member of the parliament. Similarly अगर वो कन्विक्ट किए गए हैं फॉर प्रमोटिंग एनिमिटी या फिर फॉर प्रीचिंग प्रैक्टिसेस जो कि सोशल क्राइम की तरह है, जैसे कि अनटचेबिलिटी, डाउरी या फिर सती। जब भी सवाल आता है डिस्क्वालिफिकेशन पे डिसीजन लेने का, तो ये सारा का सारा जो है वो किसके द्वारा किया जाएगा? By the president of the country. And जब प्रेसिडेंट ये डिसीजन ले रहे होंगे तो वो किसके रिकमेंडेशन पे या रादर किसके साथ एडवाइस लेकर किसकी ये करेंगे, तो वो करेंगे ऑन द एडवाइस और हेल्प और द ओपिनियन ऑफ द का Election Commission of India. जी, इसके अलावा yes I talked about the defection वाला थिंग। डिफेक्शन के लिए टेंथ शेड्यूल इज देयर।
इस टेंथ शेड्यूल को ऐड किया गया 1985 52nd कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट, जिसके तहत ये चार तरीके आपको यहां पर बताए गए हैं। कौन कौन से? अगर कोई एक मेंबर ऑफ ऑफ द पार्लियामेंट उस पॉलिटिकल पार्टी, जिस पॉलिटिकल पार्टी की टिकट पर वो चुनकर आए हैं, उसकी मेंबरशिप को त्याग देते हैं वॉलंटरीली, तो उनको डिफेक्टेड कंसिडर किया जाएगा। या फिर अगर एक member of the political party हैं जिनकी पॉलिटिकल पार्टी के विप आदेश दे रहे हैं कि हमको इस चीज के फेवर में आ, जो है वोट डालना है या हमको इस चीज के अगेंस्ट में वोट डालना है, और वो उनके द्वारा दिए गए डायरेक्शन को नहीं मानते हैं, तो भी उनको डिफेक्टेड कंसिडर किया जाएगा। थर्ड, अगर कोई एक इंडिपेंडेंट मेंबर है, यानी वो किसी पॉलिटिकल पार्टी से चुनकर नहीं आए हैं, कि टिकट पर चुनकर नहीं आए हैं, वो अंदर हाउस में आने के बाद किसी पॉलिटिकल पार्टी को ज्वाइन कर लेते हैं, तो सर एंड मैम उनको डिफेक्टेड कंसिडर किया जाएगा। एट द सेम टाइम अगर कोई एक नॉमिनेटेड व्यक्ति है जिनको प्रेसिडेंट ने नॉमिनेट किया है from the fields L A S S, और अंदर आने के बाद छह महीने का समय, आप किसी एक पॉलिटिकल पार्टी को अगर ज्वाइन करना चाहते हैं आप कर लीजिए, बट अगर आपने नहीं किया उसके बाद यानी छह महीने खत्म होने के बाद अब अगर आप चाहते हो कि हम क्या करें, हम यहां पर कोई एक पॉलिटिकल पार्टी ज्वाइन कर लें, तो आपको डिफेक्टेड कंसिडर किया जाएगा। ये वो चार तरीके हैं जो आपको बताए गए हैं, एंड जो भी इससे रिलेटेड क्वेश्चन आएगा डिस्क्वालिफिकेशन का, उसको तय करने का अधिकार किसके पास होगा? वो अधिकार होगा प्रिसाइडिंग ऑफिसर के पास। ध्यान दीजिएगा, प्रिसाइडिंग ऑफिसर के पास। And when we say presiding officer, so Lok Sabha में होते हैं स्पीकर और राज्यसभा में होते हैं चेयरमैन। लोकसभा में होते हैं स्पीकर एंड राज्यसभा में होते हैं चेयरमैन। चलिए अब बात करते हैं वेकेशन ऑफ सीट की, ये जो सीट है वो कब कब खाली हो सकती है मेंबर ऑफ पार्लियामेंट की। तो सबसे पहले तो डबल मेंबरशिप, राहुल गांधी आप सभी को याद आ रहे होंगे, जहां पर उन्होंने दो अलग-अलग सीटों से चुनाव लड़ा है, एक वायनाड से एक रायबरेली से। तो अब उनको जो है चूज करना पड़ेगा ऐसी स्थिति में। जी, अगर कोई एक मेंबर है जो कि दो हाउसेस से इलेक्ट हुए हैं, तो उनके पास दस दिन का समय होता है ये बताने के लिए कि आप किस हाउस में जाकर बैठना चाहते हैं, अदरवाइज उनकी राज्यसभा की सीट को जो है यहां पर निरस्त कर दिया जाएगा। सिमिलरली अगर कोई एक सिटिंग मेंबर है और वो दूसरे हाउस में इलेक्ट हो जाते हैं, तो उनके फर्स्ट हाउस की सीट ऑटोमेटिकली यहां पर वेकेंट हो जाएगी। अब अगर कोई व्यक्ति है जो कि दो सीट्स में इलेक्ट हुए हैं, तो उनकी दोनों सीट्स वेकेंट हो जाएगी अगर उन्होंने समय रहते अपना ऑप्शन सरकार को नहीं, अपना ऑप्शन जो है वो नहीं बताया। And if a person becomes both a member of the parliament as well as the member of the legislature, तो उनकी सीट पार्लियामेंट की वेकेंट हो जाएगी अगर उन्होंने स्टेट लेजिस्लेचर यानी कि विधानसभा की सीट को चौदह दिन के अंदर अंदर त्यागा नहीं।
इसके अलावा डिस्क्वालिफिकेशन आपको बता दिया, रेजिग्नेशन जो है वो दिया जा सकता है किसको? To the presiding officer. Absence अगर 60 दिन तक लगातार without permission, without any information कोई एक मेंबर हाउस से गायब होते हैं तो उनको जो है हटाया जा सकता है। और इसके अलावा अदर केसेस हैं जहां पर अगर इनके इलेक्शन को वॉइड करार दे दिया जाए, उनको हाउस से निकाल दिया जाए, अगर वो ऑफिस ऑफ प्रेसिडेंट के लिए इलेक्ट हो जाते हैं या वो किसी और हाउस, किसी और स्टेट के गवर्नर की तरह चुने जाते हैं। क्लियर है? आई होप यहां तक आप सभी को चीजें समझ में आई होंगी। यहां हमने बात की है इलेक्शन में क्वालिफिकेशन की, डिस्क्वालिफिकेशन की, हमारे दोनों ही हाउसेस के बारे में बात करी है। अब हम यहां पर बात करेंगे अबाउट द इलेक्शन कमीशन थोड़ी सी, क्योंकि ये करंट में बहुत ज्यादा चल रहा है। इलेक्शन कमीशन की अगर बात की जाए तो आर्टिकल नंबर 324 हमारे इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का बात करता है अबाउट द इलेक्शन कमीशन, जो कि बताता है कि हमारे इंडिया में चार मेजर इंस्टीट्यूशंस कौन-कौन से सर? पार्लियामेंट, स्टेट लेजिस्लेचर या फिर vice president and the president. ये चार अलग-अलग ऐसी इंस्टीट्यूशंस हैं जिनका इलेक्शन करवाने का काम Election Commission of India का होता है। जब हम Election Commission of India की बात करते हैं तो ये एक कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है और जब ये बनकर तैयार हुई थी इस बॉडी में केवल सिंगल मेंबर हुआ करते थे। परंतु आपको पता होगा हमारे यहां पहले वोटिंग की एज क्या थी? 21 इयर्स। फिर इस वोटिंग की एज को घटाया गया और 21 से घटाकर इसको कितना कर दिया गया? 18 इयर्स। ये चेंज कब आया सर? ये चेंज आया in the year sixty first constitutional amendment act in the year 1989। अब जब ये परिवर्तन हुआ है तो इसकी वजह से काम भी बहुत ज्यादा बढ़ गया। चूंकि काम बहुत ज्यादा बढ़ा तो इसको सिंगल मेंबर बॉडी से हटाकर मल्टी मेंबर बॉडी बना दिया गया। मल्टी मेंबर बॉडी यानी one EC, sorry one CEC chief election commissioner और इनके साथ टू ईसी यानी इलेक्शन कमिश्नर्स यहां पर देखने को मिलते हैं। क्लियर है? अब बात आती है कि इनका अपॉइंटमेंट कैसे होता है, तो इनका अपॉइंटमेंट जो है वो प्रेसिडेंट के द्वारा किया जाता है। क्या हमारे कॉन्स्टिट्यूशन ने कभी भी यह बताया कि किसको चुना जा सकता है as the election commissioner and chief election commissioner? नहीं। क्या उनके क्वालिफिकेशंस बताए? नहीं। इसी वजह से सबसे ज्यादा डिस्प्यूट इनके इलेक्शन से रिलेटेड हमेशा से रहा है। हाउएवर अभी अभी कुछ समय पहले हमारे सुप्रीम कोर्ट के द्वारा यहां पर बताया गया है कि कौन जो है वो बन सकता है इलेक्शन कमिश्नर का हिस्सा। तो इसके लिए सुप्रीम कोर्ट ने बताया कि there has to be a body जो कि सिलेक्ट करेगी, जिसको हम सिलेक्ट कमेटी बोलेंगे, और फिर ये बताएगी किसको, ये बताएगी प्रेसिडेंट को कि सर इनको चुन लेना चाहिए आपको। इसमें कौन-कौन रहेंगे? Prime minister, leader of opposition of in Lok Sabha and chief justice of India. ये थ्री मेंबर बॉडी जो है ये बताएगी किसको, प्रेसिडेंट को कि सर इनको जो है आपको चीफ इलेक्शन कमिश्नर और अदर इलेक्शन कमिश्नर्स चुनना चाहिए। हाउएवर यहां पर यह बात जो है वो हमारी सरकार को रास नहीं आई, इसीलिए उन्होंने जो है एक बिल लेकर आए और इस बिल के तहत उन्होंने क्या किया कि हमारे यहां के जो इलेक्शन कमिश्नर्स और चीफ इलेक्शन कमिश्नर्स हैं इनको अपॉइंट करने की प्रक्रिया में चेंज करने की बात कही। यानी यहां पर इन्होंने इस सिलेक्शन कमेटी को जो है प्राइम मिनिस्टर रखे, कैबिनेट मिनिस्टर रखे और एक leader of opposition in Lok Sabha रखा। कहने का मतलब जो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया यहां पे रखे गए थे उसको रिप्लेस कर दिया गया with the cabinet minister. This was the controversy जो कि बहुत ज्यादा न्यूज में रही थी एंड ये चीज आपको थोड़ा सा पता होना चाहिए। अब बात करते हैं टर्म की, तो सभी का टर्म जो है वो है यहां पर सिक्स इयर्स या फिर up to the age of 65 years, whichever is earlier. Salary वगैरह जो है ये डिसाइड की जाएगी as per the cabinet secretary rank. Removal जो है सीईसी को आप वैसे ही हटा सकते हो जैसे कि एक जज ऑफ सुप्रीम कोर्ट को, और बाकी ईसी जो है वो सीईसी के रिकमेंडेशन पे हटाए जा सकते हैं जी। इसके अलावा एक और बहुत इंपॉर्टेंट चीज है और ये चीज है about the 106th constitutional amendment act जो कि अभी-अभी इस साल हमारे आंखों के सामने आया था। नारी शक्ति वंदन के बारे में आपने जरूर सुना होगा, ये उसी चीज से रिलेटेड है जिस एक्ट के अंतर्गत reservation of seats for women करने की बात करी गई। कहां? इन लोअर हाउस, साथ ही साथ स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबलीज और national capital territory of New Delhi also. However ये पूरा का पूरा कमेंसमेंट कब शुरू होगा, या रादर ये रिजर्वेशन कब शुरू होगा? ये शुरू होगा after the next delimitation. Delimitation क्या होता है सर एंड मैम? डीलिमिटेशन एक ऐसी प्रक्रिया होती है जिसके तहत हमारे पूरे के पूरे देश को अलग-अलग छोटी-छोटी टेरिटोरियल कॉन्स्टिट्यूएंसीज में बांटा जाता है और ये करने का पावर आर्टिकल नंबर 82 के अंतर्गत डीलिमिटेशन कमीशन के पास होता है। ये जो डीलिमिटेशन कमीशन है इसका गठन किया जाता है बाय द प्रेसिडेंट, जिसको चेयर करते हैं सुप्रीम कोर्ट के एक रिटायर्ड जस्टिस।
क्लियर है? I hope I am clear. यहां पर हमने जो है इन सभी चीजों के बारे में अब समझ लिया है। आई होप आपके इलेक्शन से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चन रहे होंगे उन सभी को यहां पर सॉल्व किया गया है। आप सभी से रिक्वेस्ट होगी कि आप सभी अपनी तैयारी में अगर अभी भी किसी भी प्रकार से थोड़ा सा पीछे हैं तो आप अनअकैडमी का साथ अभी जोड़ सकते हैं अभी, क्योंकि आपके पास बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है जहां पर सारे ही सारे ही कोर्सेज पे, सारे ही सब्सक्रिप्शन पर आपको मैक्सिमम डिस्काउंट देखने को मिल रहा है। आप देख सकते हो यहां पर 50% तक का डिस्काउंट आपको CLAT सब्सक्रिप्शन और Other Law Entrance Examination के सब्सक्रिप्शन पे मिलेगा। हाउएवर, इसको अवेल करने के लिए आपको जाना है और बार लाइव कोड का यूज करना है। Bar is basically being Aditya Rai army, bar and L I V E live, because we are live, we are talking here. इसीलिए आप इस बार लाइव कोड का मदद लेकर अपनी तैयारी को स्ट्रॉन्ग कर सकते हैं। साथ ही साथ if in case you are preparing for CLAT and AILET examinations, तो उन सभी के लिए अभी आपको इस वक्त ये best of the best premium capsule, जिसके अंतर्गत 23 प्रिंटेड नोटबुक्स, 23 प्रिंटेड बुक्स होंगी और साथ ही साथ 50 से भी ज्यादा मॉक टेस्ट होंगे, जिनमें से 40 CLAT, 6 AILET एंड 4 ओलेट्स के होंगे। ये सब कुछ आपके घर पर पहुंचाया जाएगा and this will be delivered at an offer price of this, जिसको आप और भी ज्यादा डिस्काउंटेड कर सकते हो by using the code bar live. जैसे ही आप बार लाइव कोड का यूज करेंगे, you will get to see the maximum discount. अगर आप चाहें कि ये सभी आपको डिजिटल कॉपी मिले तो वो भी मिल सकता है फॉर दिस मच प्राइस, जिसको आप और ज्यादा डिस्काउंटेड कर सकते हैं by using the code bar live. इसके अलावा yes, Legal Mavericks batch is already live, जो कि आपको CLAT and Other Law Entrance Examination 2026 के लिए प्रिपेयर कर रहा है। साथ ही साथ जो टाइटन्स बैच है, ये एक कॉम्प्रिहेंसिव बैच है फॉर CLAT 2025, ये भी आपके लिए यहां पर तैयार है। तो अभी जाइए और यूज करिए code B A R L I V E live. With this, I'm signing off. Thank you so very much for your valuable time. Keep studying, keep grilling. Jai Hind, Jai Bharat.